Supreme Court matters through video conferencing in COVID nineteen lockdown period, यह आज हमारे वीडियो का विषय है। Lock Down Period जो चल रहा है इसमें Video Conferencing के through Supreme Court matters, urgent matter कैसे डिसाइड करते हैं ये हम आज जान लेंगे। शुरुआत के पहले ही हम धन्यवाद देना चाहते हैं शिवाजीराव जाधव जो स्कोरा के अध्यक्ष हैं, इन्होंने बहुत अच्छा मूवमेंट लिया है और जो एससीबीए और उनके पदाधिकारी, स्कोरा के पदाधिकारी, इनका भी हम धन्यवाद देते हैं कि इन दोनों एसोसिएशन के पुढ़ाकार से ये Video Conferencing Supreme Court ने के चीफ जस्टिस ने ये शुरू की है। अभी इसकी टेक्निकली जानकारी ये लेंगे कि यहाँ पे खाली अर्जेंट मैटर जो है यही चलेंगे। अर्जेंट मैटर का मतलब है कि जो मैटर किसी के बॉडी को या किसी के प्रॉपर्टी को हर्ट कर सकते हैं, इसमें अगर डिसीजन देने में देर हो जाती है तो किसी का नुकसान हो जाएगा। इरिपेरेबल लॉस जिसको हम लीगल टर्म में बोलते हैं, इरिपेरेबल लॉस अगर हो जाता है तो ऐसे मैटर को अर्जेंट मैटर बोलते हैं। फॉर एग्जाम्पल हम बताएंगे आपको बेल मैटर है, फिर बेल मैटर में एंटीसिपेटरी बेल है, फिर बेल है, ट्रायल चल रहा है कोर्ट में लेकिन बेल मांगना है, या फिर आफ्टर कन्विक्शन बेल है, यानी कि सजा होने के बाद आगे आप अपील कर रहे हैं, हाई कोर्ट के बाद Supreme Court में आ रहे हैं, ट्रायल कोर्ट के बाद हाई कोर्ट, हाई कोर्ट के बाद Supreme Court, ये करते समय भी आपको अगर सजा हुई है, आप जेल में हैं, लेकिन आपको आफ्टर कन्विक्शन बेल चाहिए अब अगले सुनवाई के लिए, तो भी वो सुविधा अर्जेंट मैटर में आएगी। ये सब अर्जेंट मैटर में आएंगे। और प्रॉपर्टी मैटर जहां पे किसी का इंक्रोचमेंट है, ये है वो है, अगर वो प्रॉपरली टाइम पे अगर सॉल्व नहीं होगा तो हैमर हो जाएगा, ये सब मैटर अर्जेंट मैटर में आएंगे। और जो रिट पिटीशन मैटर है, रिट पिटीशन के लिए आप सेपरेट एक मेरा वीडियो है वो जरूर देख लीजिए कि how writ petition matters handle in Supreme Court and High Court. You will see detail about that writ petition. जो चार पांच टाइप के हमारे रिट पिटीशंस रहते हैं, वो रिट पिटीशन जो मैटर है ये भी अर्जेंट मैटर में आते हैं। तो ऐसा अर्जेंट मैटर में आपको Video Conferencing के थ्रू एक कामकाज कैसा चलता है वो अभी हम स्टेप बाय स्टेप देखेंगे। पहले स्टेप रहता है कि जो एडवोकेट ऑन रिकॉर्ड रहता है उनके आईडी से अंदर जाके फाइलिंग करना पड़ता है। फाइलिंग सब होके स्कैन कॉपीज वगैरह फाइल होने के बाद रजिस्ट्री उसको देखती है। रजिस्ट्री में फिर उसका डिफेक्ट क्लियरिंग प्रोसेस है वो सब होने के बाद फिर मेंशन करना है। मेंशन का एक आईडी दिया है उन्होंने, इस आईडी के ऊपर आप मेंशन कर सकते हैं। जो आपका एडवोकेट ऑन रिकॉर्ड है, जो एडवोकेट है वो मेंशन करेंगे। Mention dot S C at S C I dot N I C dot in, ये मेंशन का एक ईमेल आईडी है दोस्तों, यहाँ पे आप मेंशन कर सकते हैं। और मेंशनिंग के बाद जरूरत पड़ी तो फोन पे भी मेंशनिंग जिस जज के पास वो मैटर है वहां पे होता है, और उसके बाद मेंशनिंग के बाद फिर नेक्स्ट डे को वो मैटर लगेगा। अभी लगने के बाद आपको वीडियो कॉन्फ्रेंस करने के लिए आपको एक आपके डेस्कटॉप पे या आपके लैपटॉप पे एक सॉफ्टवेयर या जिसको हम ऐप बोलते हैं वो ऐप डाउनलोड करना है। ये रिकमेंडेड ऐप है, ये जो आपको इसका लिंक मिलेगा डाउनलोड का, ये e court V C dot N I C dot in, H T T P double dot double slash e court V C dot N I C dot in, इसको हम बोल सकते हैं ई कोर्ट Video Conferencing का ये साइट है। यहाँ पे video desktop, video mobile app आपको मिलेगा, वो एंड्रॉयड के लिए भी है या आईफोन के लिए भी है, या आप गूगल के प्ले स्टोर में जाके भी ये ऐप क्या कर सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं। ये डाउनलोड करने के बाद उसका साइनिंग प्रोसेस वगैरह कंप्लीट करके लीजिए, और जिस दिन हियरिंग रहेगा उस दिन आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे उनका कॉल आएगा आपका रजिस्टर के थ्रू कि भाई आप ये आपका पैटर्न लग रहा है करके, और उस समय फिर आपका कनेक्शन डायरेक्ट आप जहां से हैं वहां बैठ के डायरेक्ट Supreme Court के कैंपस में Supreme Court के जज के सामने आप e conference e that is called video conference के थ्रू सामने आ जाएंगे। फिर आपका जो भी आर्गूमेंट है वो आर्गूमेंट प्रोसेस के चल के वो उसका आ, पूरा डिसीजन जो भी ऑर्डर है उस दिन का वो ऑर्डर जज दे देंगे, और फिर बाद में आपको वेबसाइट के ऊपर वो ऑर्डर की कॉपी अवेलेबल है, और आपको ई कॉपी चाहिए तो ई कॉपी भी रजिस्ट्री से मिल सकती है। रजिस्ट्री के बारे में आपको कुछ इंफॉर्मेशन और भी चाहिए तो मोबाइल नंबर वगैरह उन्होंने रजिस्ट्री के दिए हैं। ये जो सर्कुलर है ये सर्कुलर 23 मार्च का सर्कुलर एक है और दूसरा सर्कुलेशन 26 मार्च का है 2020। तेईस मार्च को जो सर्कुलर में दिया है कि जिनके पास ये वीडियो कॉन्फ्रेंस की सुविधा नहीं है वो Supreme Court के कैंपस में आके भी Video Conferencing कर सकते हैं। ये 23 मार्च के सर्कुलर में है। लेकिन मीनवाइल 24 और 25 मार्च को ही शाम को ये ऑल इंडिया लॉकडाउन लग गया, इसलिए 26 मार्च का जो सर्कुलर वेबसाइट पे है Supreme Court के, वो सर्कुलर में क्लियर दिया है कि जो वीडियो कॉन्फ्रेंस की सुविधा Supreme Court में कैंपस में की थी उसको उन्होंने रद्द किया है, क्योंकि अभी कोई वहां पे मूवमेंट नहीं चलेगा क्योंकि Lock Down Period पूरा इंडिया के लिए लग गया है। दोस्तों दोस्तों ये Lock Down Period में भी अर्जेंट मैटर आएंगे, अर्जेंट मैटर चलना चाहिए और 24 आवर्स कोर्ट का हमारा सर्विस रहता है। आप देखते हैं कि कोर्ट रात को कभी-कभी 3 बजे भी खुलते हैं और कभी-कभी रात देर रात भी हियरिंग चलता है, क्योंकि कोर्ट का ड्यूटी है 24 आवर्स का रहता है। इसलिए ये अर्जेंट मैटर में जो मैंने आपको बताया ये चीजें आपको बताऊं। और दूसरी खास बात बताना है कि भाई जो भी Supreme Court में हमारे लॉयर है वो सब अच्छी है, कोई खराब लॉयर है ही नहीं है। खाली जिसके ऊपर श्रद्धा रख के आप ये मैटर देते हैं वो उसके ऊपर श्रद्धा रखिए, उसके साथ बात कीजिए। नहीं तो मैटर देते एक लॉयर को, फिर दूसरे चार लॉयर को फोन करके पूछते रहते हैं। ऐसे कुछ लोग रहते हैं और वो फिर अलग अलग लॉयर का ओपिनियन फिर आपके लॉयर को बताते रहते हैं। फिर वो लॉयर का फिर आप में से इंटरेस्ट कम हो जाता है कि उनको लगता है भाई ये आदमी बहुत ही दिमाग खा रहा है। तो किसी भी लॉयर के ऊपर पूरा श्रद्धा रखिए, श्रद्धा से काम अच्छा होगा आपका। और दूसरी बात जो है कि एओआर तो काफ़ी है, अच्छा अच्छा, जैसे हमारे लॉ फर्म में भी एक दो तीन एओआर है और वो ये सब फाइलिंग का वगैरह काम करते हैं। आर्गूमेंट के लिए फिर हम खुद जाते हैं, खुद करते हैं आर्गूमेंट। ऐसे काफ़ी सिस्टम का, काफ़ी लोगों की लगी हुई है, तो इस सिस्टम से भी आप काम अच्छा कर सकते हैं। खाली अभी तो कोर्ट का कैंपस चालू नहीं है, लेकिन कोर्ट के कैंपस जब चालू रहते हैं तब थोड़ा सा ये जो टॉट रहते हैं, जो चीटर रहता है, ये चीटर से थोड़ा बचना चाहिए। लेकिन अभी वो प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन काफ़ी मेरे वीडियो में आप ये सुनेंगे कि लॉयर खराब नहीं है, लेकिन कभी-कभी ये चीटिंग करने वाले जो लोग रहते हैं, कभी-कभी लॉयर के भेस में भी रहते हैं टॉट्स, और वो कभी-कभी लोगों को चीट करते हैं। इसलिए कभी भी Supreme Court में कैंपस में आने के पहले वो लॉयर के साथ हमने फोन पे बात करके ही करना चाहिए, और जो लॉयर के साथ आपने बात किया है उसी लॉयर को मिलना चाहिए। अगर आप तीसरे दूसरे तीसरे लॉयर को मिलेंगे तो आप मिसगाइड हो सकते हैं और फालतू आपका पैसा समय बर्बाद हो सकता है दोस्तों। तो आज के लिए इतना काफी है कि अर्जेंट मैटर Supreme Court में कोविड के पीरियड में भी चल रहे हैं, खाली वीडियो कॉन्फ्रेंस के थ्रू चल रहे हैं। बस आप अच्छे लॉयर को कांटेक्ट कीजिए और उनको मैटर समझा के दीजिए। जो भी एनेक्चर्स, डॉक्यूमेंट वगैरह सब भेजना है, हाईकोर्ट की ऑर्डर की कॉपी, ये वो सब जो भी भेजना है, जो प्रूफ सबके पास है वो सब प्रूफ प्रॉपरली स्कैन करके वो वो लॉयर को भेजिए और फिर वो पूरा स्कैन करके वो ई फाइलिंग होगा। फिजिकल कॉपी निकालना ये वो वो काम सब रजिस्ट्री के मदद से प्रॉपरली हो रहा है। तो जाते जाते मैं वापस आ, हमारे स्कोरा के अध्यक्ष शिवाजी राव जाधव और एससीबीए के अध्यक्ष, पदाधिकारी, सेक्रेटरी सबको धन्यवाद देता हूं, और specifically chief justice of India को और हमारे पूरा जजेस के पूरे पैनल को और रजिस्ट्री के अधिकारी को, रजिस्ट्री के सबको मैं धन्यवाद देता हूं कि इन्होंने ये सुविधा बहुत बढ़िया ढंग से हमारे भारत के पूरे लोगों को उपलब्ध करके दी है। इसलिए Supreme Court में जो भी लॉ मैटर आएगा वो अगर अर्जेंट है तो वे वीडियो कॉन्फ्रेंस के थ्रू ये आगे चलेगा। आज के लिए इतना काफी है। जय हिंद, वंदे मातरम।